Hello everyone and welcome to Mission GK Study. दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपके लिए लेकर आया हूं NCL प्रैक्टिस सेट, जिसका पार्ट नंबर थ्री है। तो जो भी फ्रेंड्स अभी तक NCL प्रैक्टिस सेट का फर्स्ट और सेकंड पार्ट नहीं देखा है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दिया हुआ है, आप लोग वहां से जा कर के पिछला वीडियो देख सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों आपको बता दूं कि इसमें जितने भी क्वेश्चन दिए गए हैं आपके एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जो आपके एग्ज़ाम में हेल्पफुल होने वाला है। तो आप लोग इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें और वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। फ्रेंड्स, आपको बता दूं कि अगर आपको किसी भी क्वेश्चन का जवाब पता हो तो आप इसका जवाब हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। इसके लिए आपको तीन सेकंड का समय दिया जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो का पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, हाल ही में किस राज्य सरकार ने सरकारी नौकरियों में तैंतीस प्रतिशत महिला आरक्षण को मंजूरी दे दी है? इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। पंजाब राज्य की सरकार ने सरकारी नौकरियों में तैंतीस प्रतिशत महिला आरक्षण को मंजूरी दे दी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सर्वाधिक जनजाति किस राज्य में पाई जाती है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश में सर्वाधिक जनजाति पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रकृति का सुरक्षा वाल्व किसे कहा जाता है? किसे कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, ज्वालामुखी को प्रकृति का सुरक्षा वाल्व कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सबसे उच्च कोटि का कोयला किसे माना जाता है? वेरी इजी क्वेश्चन है फ्रेंड्स, उम्मीद है आप लोगों ने अभी तक इसका जवाब दे दिया होगा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी हो जाएगा, एंथ्रासाइट। नेक्स्ट क्वेश्चन, भूकंप तरंग मापी यंत्र क्या कहलाते हैं? यह भी इजी क्वेश्चन है फ्रेंड्स। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, सिम्सोग्राफ। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस देश में एक भी ज्वालामुखी नहीं है? ऐसा कौन सा देश है जिसमें एक भी ज्वालामुखी नहीं है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option D, Australia. Next question, कोयला किस चट्टान में मिलता है?
इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, अवसादी चट्टान। कोयला अवसादी चट्टान में मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वायुमंडल में सर्वाधिक मात्रा में उपस्थित अक्रिय गैस कौन सी है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, आर्गन। नेक्स्ट क्वेश्चन, सबसे बड़ा नदी द्वीप मांजुली किस राज्य में स्थित है? इसका राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, असम राज्य में। नेक्स्ट, बैरन द्वीप कहाँ स्थित है? इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, बंगाल की खाड़ी में है। नेक्स्ट, भारत की सबसे बड़ी लैगून झील कौन सी है? इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, चिल्का झील। नेक्स्ट क्वेश्चन, पृथ्वी एक घंटे में कितने देशांतर घूमती है? कितने देशांतर घूमती है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, पंद्रह डिग्री। नेक्स्ट क्वेश्चन, सबसे अधिक राष्ट्रीय उद्यान वाला राज्य कौन सा है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। इसका राइट आंसर क्या होगा? सबसे अधिक राष्ट्रीय उद्यान वाला राज्य कौन सा है? मध्य प्रदेश है। तो सी ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, पूर्व का बोस्टन किसे कहा जाता है? इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, अहमदाबाद को पूर्व का बोस्टन कहा जाता है। नेक्स्ट, भारत की जलवायु कैसी है? इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, उष्णकटिबंधीय। भारत की जलवायु उष्णकटिबंधीय है। जो भी फ्रेंड्स अभी तक हमारी वीडियो को लाइक नहीं किया है, लाइक कर दें। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व का सबसे ऊंचा सक्रिय ज्वालामुखी कौन सा है? कौन सा है फ्रेंड्स? विश्व का सबसे ऊंचा सक्रिय ज्वालामुखी कोटोपैक्सी है। तो सी ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हिंद महासागर का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है?
इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा मेडागास्कर। नेक्स्ट, झीलों का देश किसे कहा जाता है? इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा फिनलैंड को झीलों का देश कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दक्षिण अमेरिका की सबसे लंबी नदी कौन सी है? इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा दक्षिण अमेरिका की सबसे लंबी नदी अमेजन नदी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत स्थित है कहाँ स्थित है फ्रेंड्स? इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा उत्तर पूर्वी गोलार्ध में। कहाँ स्थित है? उत्तर पूर्वी गोलार्ध में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व में यूरेनियम का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी हो जाएगा कनाडा। कनाडा में विश्व का सबसे बड़ा यूरेनियम का उत्पादक देश है। दोस्तों आपको बता दूं कि जो भी फ्रेंड्स हमारे इस चैनल पर पहली बार आए हुए हैं, इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस कर दे, जिससे नई वीडियो का अपडेट आपको सबसे पहले प्राप्त हो। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऊन का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला देश कौन सा है? इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया ऊन का सबसे ज़्यादा उत्पादन करने वाला देश है। नेक्स्ट, पूर्व का मोती किसे कहा जाता है? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा श्रीलंका। श्रीलंका को पूर्व का मोती कहा जाता है। नेक्स्ट, भारत के अटार्नी जनरल महान्यायवादी की नियुक्ति कौन करता है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी हो जाएगा राष्ट्रपति भारत के अटार्नी जनरल की नियुक्ति करता है। तो दोस्तों अगर आपको इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए तो आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। और फ्रेंड्स आपको बता दूं कि हमारे चैनल पर डेली शाम सात बजे NCL प्रैक्टिस सेट चलाया जाता है। तो अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले। नेक्स्ट क्वेश्चन, वायुमंडल की सबसे निचली परत कौन सी है?
वेरी इजी क्वेश्चन है फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, क्षोभमंडल। वायुमंडल की सबसे निचली परत क्षोभमंडल कहलाती है। तो फ्रेंड्स, पिछले वीडियो में हमने आपसे पूछा था हाल ही में किस राज्य ने mobile water testing lab launch की है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, हरियाणा। और आप लोगों के लिए आज का प्रश्न है, हाल ही में पीएम नरेंद्र मोदी ने विश्व खाद्य दिवस के मौके पर कितने रुपए का स्मारक सिक्का जारी किया है? तो आप इसका जवाब हमें कमेंट बॉक्स में बताएं। और दोस्तों, आप लोगों ने इस वीडियो में कितने क्वेश्चन का जवाब सही दिया ये भी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।